जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं D S W L T YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। देखिए दोस्तों, हमारा राजस्थान के सामान्य ज्ञान में टॉपिक चल रहा था राजस्थान की सभ्यताएं, जिनमें हमने पिछले चार वीडियो लेक्चर में कुल चार सभ्यताएं पढ़ी, जिनमें से पहली है कालीबंगा, दूसरी है आहड़, तीसरी है बेराट और चौथी है गणेश्वर। तो अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा हो तो उसका लिंक आपको दे दिया जाएगा, ज़रूर देखें। तो आज हम इन चारों सभ्यताओं से संबंधित जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रश्न पूछे गए हैं उनको हल करेंगे। आइए शुरू करते हैं। इसमें हमारा पहला प्रश्न है, जुता हुआ खेत के प्रमाण निम्न में से किस पुरा स्थल में मिलते हैं? तो ये प्रश्न rpsc second grade 2017 में पूछा गया था। इसमें पहला ऑप्शन है बेराट, दूसरा ऑप्शन है गणेश्वर, तीसरा ऑप्शन है कालीबंगा और चौथा ऑप्शन है आहड़। तो बताइए, इसमें हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, कालीबंगा। अगला प्रश्न है अपना, निम्न में से कौन सी वस्तु आहड़ सभ्यता के स्थलों से संबंधित नहीं है? ये प्रश्न rpsc second grade 2017 में पूछा गया। तो इसमें पहला ऑप्शन है चित्रित धूसर मृदभांड, दूसरा ऑप्शन है तांबे की वस्तुएं, तीसरा ऑप्शन है कृष्ण लोहित मृदभांड और चौथा ऑप्शन है चावल। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? तो देखिए इसमें राइट आंसर है अपना चित्रित धूसर मृदभांड। तो देखिए जो आहड़ सभ्यता जो हमने पढ़ी थी उसमें हमने लिखवाया था कि तांबे की वस्तुएं भी मिली है, कृष्ण लोहित मृदभांड भी मिले हैं और वो चावल से भी परिचित थे, लेकिन चित्रित धूसर मृदभांड वहाँ से नहीं मिले हैं। तो इसलिए यहाँ पर पूछा गया है कि संबंधित नहीं है, तो यहाँ पर कौन कौन संबंधित नहीं है? चित्रित धूसर मृदभांड। तीसरा प्रश्न है अपना, बेराट या विराट नगर में प्रथम उत्खनन किसके नेतृत्व में किया गया? ये rpsc second grade 2017 में पूछा गया प्रश्न है। तो इसमें पहला ऑप्शन है दयाराम साहनी, दूसरा ऑप्शन है अमलानंद घोष, तीसरा ऑप्शन है अक्षय कीर्ति व्यास और चौथा ऑप्शन है रतन चंद्र अग्रवाल। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number A, Dayaram Sahni.
चौथा प्रश्न है अपना, गणेश्वर का टीला जहाँ से ताम्रयुगीन अवशेष मिले हैं स्थित है। ये बी एस टी सी 2009 में पूछा गया प्रश्न है। तो इसमें पहला ऑप्शन है सीकर, दूसरा ऑप्शन है चित्तौड़गढ़, तीसरा ऑप्शन है श्री गंगानगर और चौथा ऑप्शन है चूरू। तो बताइए इनमें से कौन सा सही है? तो इनमें से राइट आंसर हो जाएगा अपना ऑप्शन नंबर ए सीकर। पांचवा प्रश्न है अपना, भीम डोंगरी गणेश डोंगरी राजस्थान के किस सभ्यता से संबंधित है? ये महिला पर्यवेक्षक 2015 का प्रश्न है। इसमें पहला ऑप्शन है गणेश्वर सभ्यता, दूसरा ऑप्शन है बैराट सभ्यता, तीसरा ऑप्शन है आहड़ सभ्यता और चौथा ऑप्शन है कालीबंगा सभ्यता। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? तो इसमें से राइट आंसर होगा अपना बैराट सभ्यता। देखिए दोस्तों, बैराट सभ्यता में हमने पढ़ाया था कि यहाँ पर किन किन जगह उत्खनन कार्य किया गया। यहाँ पर बीजक की पहाड़ी, भीम जी की डोंगरी, मोती डोंगरी या गणेश डोंगरी और महादेव जी की डोंगरी पर उत्खनन कार्य किया गया था। तो अपना राइट आंसर रहेगा यहाँ पर बैराट सभ्यता। अगला प्रश्न अपना, लाल काले मृदभांड वाली संस्कृति का प्रमुख केंद्र था। ये संकलन करता 2018 का प्रश्न है। इसमें पहला ऑप्शन है कालीबंगा, दूसरा ऑप्शन है आहड़, तीसरा ऑप्शन है बालाथल और चौथा ऑप्शन है बागोर। तो बताइए लाल काले वाले मृदभांड वाली संस्कृति का प्रमुख केंद्र कौन सा था? तो इसमें राइट आंसर होगा अपना आहड़। तो देखिए ये भी हमने लिखवाया हुआ है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हो तो वो वीडियो ज़रूर देखें। अगला प्रश्न है अपना, प्राचीन गणेश्वर सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं। ये सेकंड ग्रेड 2010 का प्रश्न है। इसमें पहला ऑप्शन है नीम का थाना से, दूसरा ऑप्शन है पलसाना से, तीसरा ऑप्शन है श्री गंगानगर से और चौथा ऑप्शन है रिंगस से। तो बताइए इसमें राइट आंसर क्या होगा? इसमें राइट आंसर हो जाएगा नीम का थाना से। तो देखिए हमने नोट्स में लिखवाया है कि सीकर जिले के नीम का थाना तहसील में गणेश्वर सभ्यता के अवशेष मिले हैं, तो आप ये याद रखिएगा, ये भी हमने नोट्स में लिखवाया है। अगला प्रश्न है अपना, निम्न में से किस इतिहास वेत्ता ने कालीबंगा को सिंधु घाटी सभ्यता की तृतीय राजधानी कहा है?
तो कालीबंगा को सिंधु घाटी सभ्यता की तृतीय राजधानी किसने कहा है? ये प्रश्न rpsc second grade 2010 में पूछा गया है। इसमें पहला ऑप्शन है जी एच ओझा ने, दूसरा ऑप्शन है श्यामल दास ने है, तीसरा ऑप्शन है दशरथ शर्मा ने, चौथा ऑप्शन है दयाराम साहनी ने। तो बताइए इनमें से राइट आंसर क्या होगा? इनमें से राइट आंसर होगा दशरथ शर्मा ने। तो देखिए ये भी लिखवाया है हमने कालीबंगा सभ्यता में, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हो तो ज़रूर देखें। अगला प्रश्न अपना, प्राचीन स्थल जहां से मेनांडर की मुद्राएं प्राप्त हुई है, ये कॉलेज व्याख्या था 2016 का प्रश्न है। तो मेनांडर की मुद्राएं किस सभ्यता से प्राप्त हुई है? ए बेराट से, बी रेड से, सी नगर से और डी रंगमहल से। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा अपना? तो इनमें से राइट आंसर होगा अपना बेराट से। तो देखिए हमने बेराट सभ्यता में लिखवाया है कि वहाँ से कुल 36 मुद्राएं मिली है, जिनमें से पंचमार्क मुद्राएं कुल 8 मिली है और यहाँ से यूनानी शासक और इंडो ग्रीक मुद्राएं कुल 28 मिली है और इन 28 मुद्राओं में यूनानी शासक मेनांडर की कुल 16 मुद्राएं मिली है। तो हमने पूरा डिटेल में लिखवाया है, अगर आपको इसकी डिटेल जाननी हो तो आप बेराट सभ्यता में जाके इसको पढ़ सकते हैं। अगला प्रश्न है अपना, ताम्र नगरी सभ्यता कहलाती है। ये जेल प्रहरी 2017 का प्रश्न है। तो इसमें पहला ऑप्शन है पीलीबंगा, दूसरा ऑप्शन है आहड़, तीसरा ऑप्शन है कालीबंगा और चौथा ऑप्शन है बागोर। तो बताइए इसमें राइट आंसर क्या होगा? इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी आहड़। तो देखिए हमने आहड़ में लिखवाया है कि आहड़ का पुराना नाम प्राचीन शिलालेखों में क्या लिखा गया है? ताम्रवती नगरी या ताम्र नगरी भी उसे कहते हैं। तो इसे भी याद रखिए आप। अगला प्रश्न है अपना, बेराट में किस सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं? ये सेकंड ग्रेड 2008 में पूछा गया प्रश्न है। तो इसमें पहला ऑप्शन है वैदिक सभ्यता, दूसरा ऑप्शन है सरस्वती घाटी सभ्यता, तीसरा ऑप्शन है बनास सभ्यता और चौथा ऑप्शन है मौर्यकालीन सभ्यता। तो बेराट में किस सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो इसमें अपना राइट आंसर हो जाएगा मौर्यकालीन सभ्यता, ऑप्शन नंबर डी। तो देखिए बेराट में हमने लिखवाया है कि वहाँ मौर्यकालीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं, जिनमें वहाँ पर बौद्ध संस्कृति के अवशेष मिले हैं। तो एकदम वहाँ पर डिटेल में पढ़ाया गया है, तो अगर आपने वो नहीं पढ़ा हो तो आप उसे ज़रूर पढ़िए।
अगला प्रश्न है अपना, धूलकोट का संबंध राजस्थान की किस सभ्यता से रहा है? तो ये यांत्रिक डिप्लोमा 2016 में पूछा गया प्रश्न है। तो इसमें पहला ऑप्शन है आहड़ सभ्यता से, दूसरा ऑप्शन है कालीबंगा सभ्यता से, तीसरा ऑप्शन है बागोर सभ्यता से और चौथा ऑप्शन है बालाथल सभ्यता से। तो बताइए इसमें राइट आंसर क्या होगा? तो इसमें राइट आंसर होगा आहड़ सभ्यता से। तो देखिए आहड़ सभ्यता में हमने लिखवाया है कि इसे धूलकोट सभ्यता भी कहते हैं क्योंकि ये धूलकोट क्षेत्र के नीचे दबा हुआ मिला है, क्योंकि तो इसलिए ये भी याद रखिए कि इसे धूलकोट सभ्यता भी कहते हैं। और पुराना नाम इसका आघाटपुर या आघाट दुर्ग के नाम से जाना जाता था और क्षेत्रीय भाषा में जिसे धूलकोट भी कहते हैं। तो वहाँ पर ये स्टेटमेंट लिखवाया गया है। अगला प्रश्न है अपना, कालीबंगा क्षेत्र से कितनी अग्निवेदिकाएँ प्राप्त हुई है? तो कालीबंगा क्षेत्र से कितनी अग्निवेदिकाएँ प्राप्त हुई है ये आपको बताना है। ये महिला पर्यवेक्षक 2015 में पूछा गया प्रश्न है। इसमें पहला ऑप्शन है पाँच, दूसरा ऑप्शन है सात, तीसरा ऑप्शन है छः और चौथा ऑप्शन है नौ। तो कितनी अग्निवेदिकाएँ मिली है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर सात अग्निवेदिकाएँ मिली है। तो कालीबंगा में हमने लिखवाया है कि यहाँ के स्थल से सात अग्निवेदिकाएँ या हवन कुंड प्राप्त हुए हैं, जो यहाँ की धार्मिक आस्था को बतलाता है। तो ये भी हमने लिखवाया है, तो इसे भी याद रखिए। अगला प्रश्न है अपना, राजस्थान में बौद्ध संस्कृति के अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो बौद्ध संस्कृति के अवशेष आपको बताने कहाँ से मिले हैं। ये जेल प्रहरी 2017 में पूछा गया प्रश्न है। तो इसमें पहला ऑप्शन है ओनसिया से, दूसरा ऑप्शन है नागदा से, तीसरा ऑप्शन है गोसुंडा से और चौथा ऑप्शन है बेराट से। तो बताइए, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा अपना बेराट से। तो देखिए हमने बेराट सभ्यता में लिखवाया है कि यहाँ पर मौर्यकालीन बौद्ध संस्कृति के अवशेष मिले हैं। तो अगर पूछा जाए, इससे पहले वाले प्रश्न में हमने भी किया था कि यहाँ पर मौर्यकालीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं और मौर्यकालीन बौद्ध संस्कृति के अवशेष भी मिले हैं, तो आप ये भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है अपना, बेराट प्राचीन भारत में किस जनपद की राजधानी थी? ये महिला पर्यवेक्षक 2019 में पूछा गया प्रश्न है। तो इसमें पहला ऑप्शन है मत्स्य की, दूसरा पांचाल की, तीसरा है चेदी की और चौथा है अर्जुनाय की। तो बताइए बेराट प्राचीन भारत में किस जनपद की राजधानी था? तो इसमें राइट आंसर होगा मत्स्य जनपद की राजधानी था। तो ये भी हमने स्टेटमेंट लिखवाया है बेराट सभ्यता में।
अगला प्रश्न है अपना, निम्न में से किस उत्खनन स्थल से चांदी की मुद्रा पंचमार्क प्राप्त हुई है? तो पंचमार्क चांदी की मुद्राएं कहाँ से प्राप्त हुई है? ये पीटीआई एग्जाम 2018 का प्रश्न है। इसमें पहला ऑप्शन है कालीबंगा, दूसरा ऑप्शन है आहड़, तीसरा ऑप्शन है गणेश्वर और चौथा ऑप्शन है बेराट। तो बताइए चांदी की पंचमार्क मुद्राएं कहाँ से प्राप्त हुई है? तो इसमें राइट आंसर होगा बेराट, ऑप्शन नंबर डी। तो देखिए बेराट सभ्यता में हमने लिखवाया है कि वहाँ से कुल 36 मुद्राएं मिली है, जिनमें से पंचमार्क चांदी की मुद्राएं कुल 8 मिली है और इंडो ग्रीक व यूनानी मुद्राएं कुल 28 मिली है और उन 28 मुद्राओं में से मेनांडर की कुल 16 मुद्राएं मिली है। तो वहाँ पे लिखवाया गया है। अगला प्रश्न है अपना, बीजक की पहाड़ी किस सभ्यता से संबंधित है? तो बीजक की पहाड़ी का संबंध किस सभ्यता से है? तो इसमें पहला ऑप्शन है बेराट से, दूसरा ऑप्शन है आहड़ से, तीसरा ऑप्शन है कालीबंगा से और चौथा ऑप्शन है गणेश्वर से। तो बताइए, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बेराट से। तो देखिए बेराट सभ्यता में हमने लिखवाया है कि यहाँ पर किन किन स्थानों पर उत्खनन कार्य किया गया था। बीजक की पहाड़ी, भीम जी की डूंगरी, मोती डूंगरी या गणेश डूंगरी और महादेव जी की डूंगरी पर उत्खनन कार्य किया गया था। तो इसलिए बीजक की पहाड़ी का संबंध किस सभ्यता से है? बेराट सभ्यता से। तो आप ये याद रखिए। अगला प्रश्न है अपना, निम्न में से कौन सी वस्तु कालीबंगा सभ्यता से प्राप्त नहीं हुई है? तो कालीबंगा सभ्यता से कौन सी वस्तु प्राप्त नहीं हुई ये आपको बताना है। पहला ऑप्शन है अग्निवेदिकाएं, दूसरा ऑप्शन है जुता हुआ खेत, तीसरा ऑप्शन है भट्टीनुमा चूल्हा और चौथा ऑप्शन है गाय के मुख वाला प्याला। तो बताइए इनमें से कौन सी वस्तु कालीबंगा सभ्यता से प्राप्त नहीं हुई है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा भट्टीनुमा चूल्हा। तो देखिए कालीबंगा सभ्यता से 7 अग्निवेदिकाएं मिली है और जुते हुए खेत के प्रमाण भी मिले हैं और गाय के मुख वाला प्याला भी मिला है, किंतु भट्टीनुमा चूल्हा वहाँ से नहीं मिला है। तो आप इसे याद रखिएगा, ये भी हमने लिखवाया हुआ है। अगला प्रश्न अपना, प्रोफेसर एच डी साकलिया के निर्देशन में जिस सभ्यता स्थल का उत्खनन हुआ है वह है। तो ये सेकंड ग्रेड 2008 में पूछा गया प्रश्न है। इसमें पहला ऑप्शन है कालीबंगा, दूसरा ऑप्शन है आहड़, तीसरा ऑप्शन है गणेश्वर और चौथा ऑप्शन है बेराट। तो बताइए इनमें से कौन सा आंसर सही है?
तो इनमें से राइट आंसर होगा अपना आहड़ सभ्यता से। अगला प्रश्न है अपना, निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो ये सेकंड ग्रेड 2013 का प्रश्न है। तो इसमें पहला ऑप्शन है गणेश्वर एक उत्खनन स्थल नहीं है। दूसरा ऑप्शन है बेराट एक ग्राम्य संस्कृति केंद्र था। तीसरा ऑप्शन है कालीबंगा लौह युग संस्कृति का एक उदाहरण था। और चौथा ऑप्शन है आहड़ वासियों का महत्वपूर्ण व्यवसाय अयस्क, तांबे का गलाना तथा ताम्रवस्तुएं बनाना था। तो बताइए इसमें राइट आंसर कौन सा होगा? तो देखिए पहले ऑप्शन की बात करें तो गणेश्वर एक उत्खनन स्थल नहीं है, तो ये ऑप्शन तो रॉन्ग हो गया। क्यों? क्योंकि गणेश्वर उत्खनन स्थल है, हमने गणेश्वर सभ्यता में पढ़ा है कि गणेश्वर सभ्यता हमने पढ़ी है, तो ये ऑप्शन तो रॉन्ग है। यहाँ पे अपन को राइट का राइट स्टेटमेंट बताना है। दूसरे ऑप्शन की बात करें तो बेराट एक ग्राम्य संस्कृति केंद्र था। देखिए बेराट ग्राम्य संस्कृति से संबंधित जरूर था लेकिन केंद्र नहीं था। वहाँ के निवासियों का जीवन ग्रामीण संस्कृति पर आधारित था लेकिन केंद्र नहीं था, तो ये ऑप्शन भी रॉन्ग। कालीबंगा लौह युग संस्कृति का एक उदाहरण है, तो कालीबंगा लौह युग संस्कृति नहीं थी, ये एक कांस्ययुगीन सभ्यता थी, तो ये ऑप्शन भी रॉन्ग है। अब ऑप्शन नंबर डी पर आते हैं, आहड़ वासियों का महत्वपूर्ण व्यवसाय अयस्क, तांबे का गलाना और ताम्रवस्तुएं बनाना था, कि हाँ ये ऑप्शन राइट है क्योंकि वहाँ के निवासियों का प्रमुख व्यवसाय तांबा गलाना और तांबे की वस्तुएं बनाना था, तो ये ऑप्शन अपना राइट है। तो ये थे हमारे कुछ प्रश्न जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए थे। अब हमारा अगला टॉपिक जो रहेगा वो राजस्थान के एकीकरण पर रहेगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक करें और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जय श्री कृष्णा।